नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का StudyGlows पर। Banking Awareness में जून मंथ का पार्ट टू हम लोग कवर करने वाले हैं। आप लोगों ने यदि इससे पहले पार्ट वन को कवर नहीं किया है तो आप लोगों के लिए एक एडवाइस है, सबसे पहले आप लोग उसे कवर कीजिए ताकि आप लोगों का जून मंथ का पूरा बैंकिंग का अवेयरनेस कंप्लीट हो जाए। एक बात मैं आप लोगों से कहता हूं, आप लोग जब भी तैयारी करें तो ये बात डिटरमाइन कर लीजिएगा कि यदि आपको सक्सेस हासिल करनी है तो इसका कोई भी शॉर्टकट नहीं है। आप लोगों को तैयारी बहुत अच्छी, बहुत बेहतरीन जो है वो करनी है। हार्ड वर्क जो है इसका कोई भी तोड़ नहीं है। हार्ड वर्क और प्लस स्मार्ट वर्क दोनों मिल जाते हैं तो ये मान के चलिएगा कि आपकी सफलता, आपका जो सक्सेस है वो आपके नजदीक आ जाएगा। पेरेंट्स को मत भूल जाना आप लोग, क्योंकि पेरेंट्स जो हैं उनके पीछे ही आप लोग इस काबिल बने हैं कि कोई कंपटीशन एग्जाम दे पा रहे हैं। तो ईश्वर को याद करने से पहले अपने पेरेंट्स को याद करना और किसी भी एग्जाम में उतर जाना आपकी जीत सुनिश्चित होगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम लोग Banking Awareness के जून मंथ के पार्ट टू का। आप लोग मुझे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं, जो भी, जो भी QUERIES है वो मुझे पूछ सकते हैं। इसके साथ में ही Deepak Indora Official Telegram channel पर आप लोगों को लेक्चर का नोटिफिकेशन और इसके साथ में ही आपको pdf भी अवेलेबल करवा दी जाती है। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ में। पहला क्वेश्चन है कि रिसेंटली सेबी के द्वारा म्यूचुअल फंड पर एक समिति जो है वो गठित की गई थी और इस समिति के रिसेंटली चेयरमैन जो है वो कौन बनाए गए हैं। आंसर हो जाएगा आपका उषा थरोट। ये जो है डी, ये करेक्ट आंसर है। एक महिला जो है वो इसकी अध्यक्षता कर रही है, ये बहुत अच्छी बात है। इसके साथ में आप लोग देखते होंगे रंजना प्रकाश देसाई। जब रंज-, अ, जम्मू कश्मीर जो परिसीमन आयोग है, जम्मू कश्मीर डीलिमिटेशन कमीशन, उसकी जो अध्यक्षता बनाई गई थी रंजना प्रकाश देसाई, उन्होंने अपनी जो समिति की रिपोर्ट थी वो सबमिट की जम्मू कश्मीर के परिप्रेक्ष्य में, और वहां पर सीटें जो हैं वो लगभग 90 के आसपास बताई हैं। चलिए वापस आते हैं अपने पॉइंट पर। तो सेबी ने अपने म्यूचुअल फंड पर सै-, अ, जो सलाहकार समिति है, एडवाइजरी जो कमेटी है, इसको रिकंस्ट्रक्ट किया और उसकी अध्यक्षता जो है वो किसको बनाया, उषा थरोट जो है इनको बनाया गया था। ठीक है, इस पैनल के अंदर कितने सदस्य हैं, 24 सदस्य हैं। देखिए म्यूचुअल फंड्स क्या होते हैं, बेसिकली म्यूचुअल फंड जो हैं वो सेबी के अधीन आते हैं। जो भी कंपनियां म्यूचुअल फंड को रिलीज करती हैं, लॉन्च करती हैं, वो सभी सेबी के अधीन आती हैं और ये रिस्क बेसिस एक फंड है। म्यूचुअल फंड जो है वो शेयर मार्केट के अकॉर्डिंग जो है वो क्या होता है, वो ऑपरेट होता है। हम लोग इसको ऐसे समझ सकते हैं कि मान लीजिए 5 लोग हैं, उन्होंने, अ, मिलकर जो है एक फंड निर्मित किया है और उन 5 लोगों के फंड को कंट्रोल करने के लिए एक व्यक्ति जो है वो और रख दिया गया है, अकाउंट्स ऑफिसर।
और वो क्या करता है कि शेयर मार्केट के अंदर उस पैसे को इन्वेस्ट करता है। यदि शेयर मार्केट आपका ऊपर आता है तो म्यूचुअल फंड के अंदर आपको प्रॉफिट मिलेगा, और यदि शेयर मार्केट नीचे जाता है तो म्यूचुअल फंड जो है उनके अंदर आप लोगों की कमी आ जाएगी। I think आप लोग समझ चुके होंगे। हाल ही में किसे एसबीआई का नया एमडी जो है वो अपॉइंट किया गया। It's a very important question. SBI से रिलेटेड, पीएनबी से रिलेटेड जो भी बैंकिंग के क्वेश्चंस होते हैं वो आप लोगों को बहुत अच्छे से कर लेने चाहिए। सेकंड नंबर क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है आलोक चौधरी। आलोक चौधरी को एसबीआई का एमडी जो है वो अपॉइंट किया गया है। एसबीआई के चौथे जो है फोर्थ नंबर पर ये एमडी नियुक्त हुए हैं। 30 जून 2024 तक जो है वो इसके इंचार्ज रहेंगे। और ये जो अपॉइंटमेंट है ये किसके द्वारा की जाती है? बैंक्स बोर्ड ब्यूरो के द्वारा ये अपॉइंटमेंट की जाती है। इस सेंटेंस को आप लोग रट लीजिएगा, घोट कर पी जाइएगा। क्यों? क्योंकि UPSC 2016 के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया था कि जितने भी बैंक्स होते हैं उनके सीईओ एमडी की अपॉइंटमेंट जो है वो किसके द्वारा की जाती है। ऑप्शन में आरबीआई का भी था, लेकिन आरबीआई जो है वो गलत आंसर होगा। बैंक बोर्ड ब्यूरो के द्वारा ये अपॉइंटमेंट की जाती है। नेक्स्ट देखिए, which company has acquired 26% stake in recently incorporated renewable energy firm Huban Energy Private Limited for 1.60 crore. तो recently Huban Energy Private Limited में 1.60 करोड़ रुपए में किस कंपनी ने 26% हिस्सेदारी जो है इसका अधिग्रहण कर लिया है? तो ये किया गया है टेक महिंद्रा के द्वारा। तो टेक महिंद्रा के द्वारा रिसेंटली ये जो है अधिग्रहण किया गया है, एक्वायर जो है वो की गई है। टेक महिंद्रा ने हाल ही में निगमित अक्षय ऊर्जा फर्म, जिसको हम लोग कहते हैं, आ, क्या कहा जाता है, renewable energy firm Huban Energy Limited जो है इसके अंदर 26% हिस्सेदारी का अधिग्रहण किया है और इसके लिए 1.60 करोड़ रुपए जो है इसको पे किया जाएगा। 90 दिनों के अंदर जो है ये पूरा लेन देन कंफर्म हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, एचडीएफसी ने हाल ही में डिजिटल परिवर्तन के लिए किस सूचना प्रौद्योगिकी फर्म के साथ सहयोग किया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एसेंचर। एसेंचर एक मल्टीनेशनल कंपनी है और इसके साथ में ही रिसेंटली ये सहयोग किया गया है। एचडीएफसी ने अपने उधार कारोबार को डिजिटल रूप से बदलने के लिए वैश्विक सूचना प्रौद्योगिकी सेवाओं और परामर्श फर्म एक्सेंचर जो है इसके साथ में क्या किया है, सहयोग किया है। ये जो सहयोग है एचडीएफसी के ऋण देने वाले जीवन चक्र को कागज रहित, मतलब देखिए कि पूरा जो लाइफ साइकिल है इसको पेपरलेस बनाने के लिए, अजाइल बनाने के लिए काफी फुर्तीला वो होना चाहिए ताकि जितने भी कस्टमर्स हैं वो क्या हो सके, इसका फायदा उठा सकें। नेक्स्ट देखिए, which platform has recently launched SMB Saathi Utsav initiative to support small businesses of digital medium. तो यहां पर साथी उत्सव पहल जो है इसकी शुरुआत किसकी द्वारा की गई है, डिजिटल माध्यम से। करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा WhatsApp. देखिए WhatsApp जो है वो अभी काफी चलन में है, WhatsApp को कोई रिप्लेस जो है वो करने वाला कोई दूसरा ऐप नहीं आया है। इसके साथ में ही अदर जो ऑप्शन है ये भी सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। तो WhatsApp जो है ये डिजिटल माध्यम से एस एम बी साथी उत्सव पहल जो है इसके द्वारा शुरू की गई है। उद्देश्य क्या है इसका, इसका टारगेट क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है? जितने भी छोटे व्यवसाय हैं उनको WhatsApp बिजनेस ऐप से डिजिटल माध्यम को अपनाने में मदद करता है। आप लोगों को पता होगा कि WhatsApp पर एक सिंबल आता है जिसपे रुपीस का साइन होता है। तो रुपीस के साइन पर आप लोग डिजिटल पेमेंट जो है या किसी को ट्रांसफर करना हो पैसा तो WhatsApp के माध्यम से भी आप कर सकते हैं। तो एस एम बी साथी उत्सव ने जयपुर के जौहरी बाजार और बापू बाजार में एक पायलट के साथ में ये पहल जो है वो शुरू की है, यानी कि पायलट प्रोजेक्ट जो है वो शुरू किया गया है। 500 से अधिक छोटे व्यवसायी जो है उनको क्या किया जाएगा, यहाँ पर ट्रेनिंग दी जाएगी। पहल जॉश टॉक के सहयोग से जो है वो शुरू की गई थी। जॉश टॉक आप लोग जानते हैं कि एक प्लेटफॉर्म है जहां पर काफी इंटरव्यू जो है वो कंडक्ट करवाए जाते हैं। एसएमबी साथी उत्सव एसएमबी साथी अभियान का क्या है, दूसरा चरण है। नेक्स्ट देखिए, संयुक्त राष्ट्र द्वारा श्रीलंका को उनके वित्तीय संकट के लिए कितनी ऋण राशि जो है वो प्रदान की जानी है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। और श्रीलंका के अंदर जो इकोनॉमिक क्राइसिस चल रहा है इसको अब कंट्रोल करना मुश्किल है। वहां के जो पीएम हैं, वहां के जो प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने रिसेंटली अपने पद से रेजिग्नेशन दे दिया है और 48 मिलियन जो है डॉलर ये यहाँ पर एक सहायता राशि जो है वो की जानी है यूनाइटेड नेशंस के द्वारा। श्रीलंका में बेसिकली क्या हुआ है कि श्रीलंका की जो इकोनॉमी है वो डिपेंड करती है टूरिज्म के ऊपर, और टूरिज्म सेक्टर जो है वो डिपेंड जो है टूरिज्म सेक्टर के ऊपर लगभग 12% जीडीपी जो है वो डिपेंड करती है। अब कोविड के अंदर क्या हुआ कि कोविड के अंदर टूरिस्ट काफी कम आए, जिससे यहाँ की जीडीपी को नुकसान हुआ। दूसरी बात कि अदर देशों से ये जितना भी क्रॉप है या फिर हम लोग कहें कि खाद्य फूड ग्रेन्स जो है इसका इंपोर्ट करते हैं, और दूसरे देशों के अंदर इसकी कमी के चलते फूड ग्रेन्स इंपोर्ट नहीं हो पाए श्रीलंका के अंदर। इसके साथ में ही इनका जो इंपोर्ट है वो काफी ज्यादा बढ़ गया और एक्सपोर्ट जो है वो कम हो गया। इसके चलते ये जो गवर्नमेंट है ये डेट के अंदर आई और यहाँ के पीएम और प्रेसिडेंट ने क्या दिया है, रिसेंटली रेजिग्नेशन दे दिया है। तो संयुक्त राष्ट्र जो है यूनाइटेड नेशन चार महीने की अवधि में लगभग 48 मिलियन डॉलर जो है इसका भुगतान करेगा, यानी कि सहयोग करेगा, जिसमें फूड के लिए, ठीक है, या फिर हम लोग कहें फ्यूल के लिए, कुकिंग के लिए, ये सारी सुविधाएं जो हैं वो यहाँ पर सहायता दी जाएगी। तो श्रीलंका को अगले छह महीने के लिए देश को बचाए रखने के लिए 56 बिलियन डॉलर की आवश्यकता है, जिसमें कहा गया है कि दैनिक जीवन सुनिश्चित करने के लिए 5 बिलियन डॉलर आवश्यक है और श्रीलंकाई रुपए को मजबूत करने के लिए एक बिलियन डॉलर की क्या है आवश्यकता है। नेक्स्ट देखिए, आरबीआई ने बेसिन कैथोलिक को कॉर्पोरेटिव बैंक और जिला सहकारी केंद्रीय बैंक, हम लोग बात कर रहे हैं किसकी, Basin Catholic cooperative bank and district cooperative केंद्रीय बैंक, और इस पर जो है वो एक जुर्माना राशि लगाई गई है। क्या हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा? फिफ्टी थाउज़ेंड रुपीज ये जुर्माना राशि जो है वो लगाई गई है। आरबीआई के द्वारा जो एक्ट है 1934, इसके द्वारा कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन जो है वो डिसाइड किए गए थे, जिसकी अनुपालना इन दोनों कॉर्पोरेटिव बैंक के द्वारा नहीं की गई और इसके चलते उन पर पचास हजार रुपए का जुर्माना जो है वो लगाया गया है। क्यों लगाया गया है? अब इन्होंने क्या किया कि जितने भी उधारकर्ताओं के ऋण थे, खातों को अपग्रेड और नियमित करने में असफल रहे। उसके बाद में जो ऋण इन्होंने दे रखा था, पहले से ही जो ऋण दे रखा था उसको वापस से ये लाने में नाकामयाब रहे। इनका एनपीए जो था, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स, वो आप लोग को पता है कि 60 परसेंट से जो है ऊपर नहीं होना चाहिए, वो इनका ज्यादा गया, इसीलिए इनके ऊपर क्या लगाया गया है, जुर्माना लगाया गया है। नेक्स्ट देखिए, फाइनेंशियल ईयर 2023 के लिए विश्व बैंक के द्वारा भारत की क्या अनुमानित जो है वो जीडीपी बताई गई है। ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में जरूर आते हैं, तो आप लोग जो है इन क्वेश्चन को जरूर याद कीजिएगा। करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा इसका? करेक्ट आंसर हो जाएगा 7.5। इतनी जो है वो प्रोजेक्टाइल बताई गई है वर्ल्ड बैंक के द्वारा। तो विश्व बैंक ने भारत के लिए वित्त वर्ष 2023 की अपनी आर्थिक वृद्धि को 8% तक घटाकर कितना कर दिया है? 7.5% जो है वो कर दिया है। पहले 8% था, कम कर दिया है। भारत के बारे में यह अनुमान है कि लगभग लगभग सभी जो इकोनॉमिक रिपोर्ट्स बनती हैं उनमें सबने क्या किया है कि भारत की जो जीडीपी ग्रोथ रेट है उसको कम कर दिया है। तो हो सकता है कि भारत के अंदर कुछ तीन चार महीनों बाद जो है वो इकोनॉमिक क्राइसिस देखने को मिले, ऐसा अनुमान है, क्योंकि रिसेंटली आरबीआई के द्वारा एक रिपोर्ट जारी की गई थी। आई होप आप लोगों ने वो पढ़ी होगी, ब्लैक स्वान के नाम से। ब्लैक स्वान आप लोग सर्च कीजिएगा, इस नाम से ये रिपोर्ट जो है वो रिसेंटली रिलीज की गई थी, उसमें बताया गया था ये। ठीक है, चलिए, भारतीय रिजर्व बैंक ने बाहरी बेंचमार्क आधारित उधार पर उसके द्वारा जारी कुछ निर्देशों का पालन न करने के लिए किस बैंक पर जो है वो जुर्माना लगा दिया है, वो भी 27.5 लाख रुपए का। किस बैंक पर लगाया है? पंजाब एंड सिंध बैंक पर। यानी कि सभी बैंकों पर लगभग लगभग जो है जुर्माना लगभग हर महीने में लगता ही रहता है, क्योंकि भारत के अंदर पॉपुलेशन इतना ज्यादा बढ़ चुकी है कि इकोनॉमी की बैलेंस जो है, यानी कि पैसों का जो है वो बैलेंस करना काफी मुश्किल होता है। कोई ऋण ले जाता है, वापस नहीं करता है, गारंटीड जो है लोन नहीं होता है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किसे गरुड़ एरोस्पेस एरोस्पेस का ब्रांड एम्बेसडर जो है वो अपॉइंट किया गया है? क्या हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा? एम एस धोनी। तो एम एस धोनी जो है वो ब्रांड एम्बेसडर बने हैं गरुड़ एरोस्पेस के। ड्रोन स्टार्टअप है गरुड़ एरोस्पेस, उन्होंने महेंद्र सिंह धोनी को अपना ब्रांड एम्बेसडर जो है वो अपॉइंट किया है और उनमें से क्रिकेटर भी उनके शेयर धारकों में से क्या होंगे, एक होंगे। शेयर जो है वो उनके पास, एम एस धोनी के पास भी होंगे। नेक्स्ट देखिए, what is the name of the credit line card launch by Stashfin and neo bank platform executively एक्सक्लूसिवली फॉर वुमेन, यानी कि महिलाओं के लिए है क्रेडिट लाइन कार्ड। इसका नाम क्या है? जो कि रिसेंटली लॉन्च किया गया है नियो बैंकिंग प्लेटफॉर्म स्टेश फिन के द्वारा। क्या हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा? डी हमारा करेक्ट आंसर है लाइफ बाउंडलेस। ये जो है ये हमारा करेक्ट आंसर है, लाइफ बाउंडलेस जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। स्टैन फिश ने लाइफ बाउंडलेस को लॉन्च किया है, विशेष रूप से महिलाओं के लिए है। ये बहुत महत्वपूर्ण बात है, आप लोग को याद रखनी है। यह cash bank reward, welcome credit और एटीएम से मुफ्त निकासी को क्या करता है, ये एक्सेस करता है। ठीक है, तो neo bank is 100% digital, fully digital जो है एक फैसिलिटी है जिसमें कोई भी फिजिकल जो है इनके ब्रांच नहीं है, पूरी डिजिटल माध्यम से ये पूरी बैंकिंग प्रणाली जो है वो चलती है। नेक्स्ट देखिए, पंद्रहवें वित्त आयोग के द्वारा 14 राज्यों में फाइनेंशियल ईयर 2023 के लिए कुल पोस्ट डिवॉल्यूशन रेवेन्यू डेफिसिट अनुदान की सिफारिश की गई है, कितना है वो? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा 86,201 करोड़ रुपीस जो है इतने अनुदान की रिसेंटली क्या की गई है, सिफारिश की गई है। बी हमारा करेक्ट आंसर होगा। वित्त मंत्रालय के द्वारा 14 राज्यों को सात हजार एक सौ तिरासी करोड़ के राजस्व घाटा अनुदान की तीसरी मासिक किस्त जो है वो जारी की गई है। पंद्रहवां वित्त आयोग यानी कि 15 फाइनेंशियल कमीशन जो है इसके अध्यक्ष कौन है? एन के सिंह है, याद रखना एन के सिंह जो है ये अध्यक्ष हैं। इनसे पहले कौन थे? वो थे Y V Reddy, fourteen financial commission के। आप लोग मुझे बताइएगा जिस भी स्टेट में आप लोग रहते हैं उस स्टेट के अंदर जो फाइनेंस कमीशन है उसके अध्यक्ष कौन है, मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो वर्ष 2023 के लिए 14 राज्यों को कुल पोस्ट डिवोल्यूशन रेवेन्यू डेफिसिट जो है छियासी हजार दो सौ करोड़, दो सौ एक करोड़ रुपए के अनुदान की सिफारिश की गई है, जो कि 12 समान इंस्टॉलमेंट के अंदर प्रोवाइड करवाई जाएगी। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किस बैंक को हाल ही में आरंभिक सार्वजनिक निर्गम, निर्गम के माध्यम से फंड जुटाने के लिए सेबी की मंजूरी मिली है? क्वेश्चन बहुत अच्छा है ये। तो which of the following bank had recently got SEBI approval for raising fund through initial public offer? IPO क्या होता है? शेयर मार्केट के अंदर जब पहली बार कोई शेयर उतरता है किसी कंपनी का तो वो आईपीओ के अंदर आता है, फिर वो सेकेंडरी शेयर मार्केट के अंदर जाता है। करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? इसमें होगा तमिलनाडु मर्चेंटाइल बैंक, सी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो तमिलनाडु मर्केंटाइल बैंक को आईपीओ के जरिए फंड जुटाने के लिए सेबी की मंजूरी मिल गई है। बैंक जो है वो आईपीओ से प्राप्त राशि का उपयोग टीयर वन पूंजी को आधार बनाने के लिए करेगा। तो टीयर टू में कहां पे चल जाता है वो? शेयर मार्केट के सेकेंडरी पोजीशन के अंदर चला जाता है। ठीक है, तो तमिलनाडु मर्केंटाइल बैंक एक थूथुकुडी आधारित निजी क्षेत्र का क्या है, ऋणदाता एक बैंक है। ठीक है, जो कि एमएसएमई, एग्रीकल्चर, रिटेल जो है, बैंकिंग, इनसे रिलेट करता है। नेक्स्ट देखिए, मनरेगा के तहत लोकपाल के रूप में किसे अपॉइंट किया गया है? क्वेश्चन बहुत अच्छा है, आप लोग इसको स्टार मार्क कीजिएगा।
देखिए, आप लोगों से एक शिकायत है। शिकायत ये है कि आप लोग जो है वो लेक्चर के बारे में बताते नहीं है कि लेक्चर आप लोगों को कैसा लगता है। मुझे आप लोग ज़रूर बताइएगा। यदि आप लोग को लगता है कि ये जो बैंकिंग का सेक्शन है, ये हर वीक आना चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। इसमें कुछ सुधार करना चाहते हैं तो भी मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो एनजे ओझा जो हैं, ये इसके क्या किए गए हैं? रिसेंटली लोकपाल अपॉइंट किए गए हैं। लोकपाल वो अधिकारी होता है, वो ऑफिसर होता है, जो शिकायतों को सुनता है और जल्दी से उनको रिड्रेस करने की कोशिश करता है, जल्दी से उनको सॉल्व करने की कोशिश जो है वो करता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, किया डॉट ए आई द्वारा लॉन्च किए गए भारत के पहले बैंकिंग मेटावर्स का नाम क्या है? तो किया आपको पता है मोटर कार कंपनी है, इसके द्वारा एक बैंकिंग मेटावर्स, मेटावर्स मतलब एक आर्टिफिशियल जो है पूरा का पूरा एक यूनिवर्स है जहां पर हर चीज जो है वो आर्टिफिशियल होगी। तो ये जो है इसका नाम क्या रखा गया है? नाम रखा गया है इसका किया वर्स। तो मेटावर्स और किया को दोनों को मिला दिया है तो किया वर्स बन गया है। तो डिजिटल समाधान प्रदाता जो विश्व स्तर पर वित्तीय संस्थाओं और सरकारों की सेवा कर रहा है, इसने भारत के अंदर पहली बैंकिंग मेटावर्स जो है इसको लॉन्च करने की घोषणा कर दी है। तो किया के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है रिसेंटली। नेक्स्ट देखिए, एसबीआई फाउंडेशन ने किस कंपनी के साथ साझेदारी में कक्षा एक से दस तक के छात्रों के लिए डिजिटल लर्निंग प्रोग्राम जो है अब स्कूल इसको शुरू शुरू किया है? करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा खान एकेडमी। तो खान सर को आप लोग जानते होंगे, खान सर के साथ में ही जो है वो साझेदारी की गई है ताकि एसबीआई फाउंडेशन एक से लेकर दस यानी कि टेंथ क्लास तक के जो बच्चे होते हैं उनको डिजिटल लर्निंग प्रोग्राम जो है इससे अटैच किया जाए। तो टेंथ क्लास तक के छात्रों के लिए एक भारत में एक शैक्षिक गैर लाभकारी संस्था खान एकेडमी जो है इसके साथ में रिसेंटली साझेदारी की गई है ताकि ये जो है डिजिटली अपग्रेड इनको किया जा सके। ये कार्यक्रम इंग्लिश, हिंदी और कन्नड़ भाषाओं के अंदर उपलब्ध होगा। इसका उद्देश्य सीखने के अंतराल को कम करना और निर्माण करना। मतलब देखिए, एक टीचर जो है वो ब्रिज की तरह काम करता है। आप पढ़ने के लिए जो है वो आते हैं और बुक यहां पर है, आप डायरेक्टली किताब को पढ़ते हैं। यदि आपके लिंक के अंदर कहीं प्रॉब्लम होती है तो टीचर जो है वो एक ब्रिज के रूप में काम करता है, आपको समझाता है। ठीक है, चलिए, तो उनके वर्तमान शैक्षणिक वर्ष के लिए गणित और पढ़ने के लिए एक ठोस आधार, तो आप लोग देख सकते हैं खान अकेडमी को आप लोग बहुत अच्छे से जानते होंगे, है ना। नेक्स्ट देखिए, पीएम मोदी ने हाल ही में वित्त मंत्रालय और कॉर्पोरेट मंत्रालय के, के मंत्रालय के प्रतिष्ठित सप्ताह समारोह का उद्घाटन किया। तो ये जो है सप्ताह कब से कब मनाया जा रहा है? तो ये जो है मनाया जा रहा है 6 से लेकर 11 जून तक। तो वित्त मंत्रालय और कॉर्पोरेट मिनिस्ट्री जो है इनके द्वारा एक सप्ताह जो है वो सेलिब्रेट किया जा रहा है 6 से लेकर 11 जून तक, जिसको कह रहे हैं आज़ादी का अमृत महोत्सव के एक हिस्से के रूप में। और इसमें जन समर्थ पोर्टल जो है इसको भी क्या किया गया है, लॉन्च किया गया है। यह क्रेडिट लिंक सरकारी योजनाओं के लिए एक राष्ट्रीय क्या है, पोर्टल है।
नेक्स्ट देखिए, रिजर्व बैंक ने किस राज्य के मुधोल कॉर्पोरेटिव बैंक लिमिटेड का लाइसेंस रद्द कर दिया है? इस प्रकार इसे जमा राशि के पुनर्भुगतान और नए धन की स्वीकृति के क्या कर दिया है? प्रतिबंधित कर दिया है। इस पर पूरी तरीके से बैन लगा दिया गया है। मैंने आपको अभी बताया था कि एक ना एक बैंक जो है उस पर कोई ना कोई आरबीआई जो है कोई ना कोई उस पर क्या करता है, प्रतिबंध लगाता ही लगाता है। या तो उसका लाइसेंस रद्द होता है या जो है उसमें डिपोजिशन बंद हो जाता है। करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? कर्नाटका जो है ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर मुधोल कॉर्पोरेटिव बैंक लिमिटेड स्थित है और इसको क्या कर दिया है आरबीआई ने उसी एक्ट के थ्रू, कौन सा, 1934, और इसमें बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट जो है 1949 वो भी काउंट होता है। तो बैंक ने क्या किया है, आरबीआई ने रिसेंटली इसके लाइसेंस को रद्द कर दिया है। आरबीआई के बारे में तो आप लोग को पता ही होगा कि 1 अप्रैल 1935 को इसकी स्थापना की गई थी यंग हिल्टन कमीशन की सिफारिश पर। नेक्स्ट देखिए, व्यापार और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन की विश्व निवेश रिपोर्ट के अनुसार भारत पिछले जो कैलेंडर ईयर था 2021 में एफडीआई में किस स्थान पर रहा है? करेक्ट आंसर होगा हमारा सेवंथ रैंक पर। तो एफडीआई में भारत जो है वो सेवंथ रैंक पर रहा है। ठीक है, किसके अनुसार है ये? ये अनुसार है किसके? व्यापार और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन जो है वो आयोजित किया गया था और इसी के अनुसार ये सातवां स्थान जो है एफडीआई के अंदर बताया गया है। ठीक है, रिपोर्ट के अंदर अंकटाड ने कहा है कि भारत में एफडीआई 2021 में घटकर 45 बिलियन डॉलर हो गया, जो पिछले वर्ष में चौंसठ बिलियन डॉलर था। तो आप लोग देख सकते हैं कि सीधे सीधे लगभग 19 का यहाँ पर डिफरेंस जो है वो देखा जा रहा है, 19 बिलियन डॉलर का। नेक्स्ट देखिए, who among the following has been appointed as MD and CEO of RBL Bank? तो आरबीएल बैंक के नए एमडी और सीईओ जो है वो कौन अपॉइंट किए गए हैं? सी हमारा करेक्ट आंसर होगा, आर सुब्रमण्यम कुमार जो है वो अपॉइंट किए गए हैं। और मैंने ऑलरेडी आपको बताया है कि ये जो अपॉइंटमेंट है ये की जाती है बैंक बोर्ड ब्यूरो के द्वारा। ठीक है, बैंक बोर्ड ब्यूरो के द्वारा जो है अपॉइंटमेंट की जाती है, आरबीआई इनका अपॉइंटमेंट नहीं करता है। ठीक है, अच्छे से इसको याद कर लीजिएगा। तो भारतीय रिजर्व बैंक ने आर सुब्रमण्यम को आरबीएल बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में अपॉइंट किया है। तो यहाँ पर आप लोग जो देख रहे हैं ना, ये ये केवल रेगुलेट कर रहे हैं इस चीज को, ठीक है, जबकि एमडी और सीईओ अपॉइंट किए जाते हैं किसके द्वारा? ये बैंक बोर्ड ब्यूरो के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं। ठीक है, तो सुब्रमण्यम कुमार को कार्यभार संभालने की तारीख से तीन साल के लिए आरबीएल के अंदर एमडी सीईओ अपॉइंट किया गया है। ठीक है, इससे पहले वो इंडियन ओवरसीज बैंक के पूर्व प्रबंध निदेशक भी रह चुके हैं। नेक्स्ट देखिए, किस इलेक्ट्रिक टू व्हीलर निर्माता ने अपने ग्राहकों के लिए वाहन वित्त पोषण की पेशकश करने के लिए भारतीय स्टेट बैंक के साथ में क्या किया है, भागीदारी की है? करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? अर्थर अथर जो एनर्जी है, इसके द्वारा क्या किया गया है? रिसेंटली भागीदारी की गई है, एमओयू साइन किया गया है। तो बेंगलोर कर्नाटक में स्थित एक इलेक्ट्रिक टू व्हीलर कंपनी है एथर एनर्जी ने अपने ग्राहकों के वाहन वित्त पोषण यानी कि उनको लोन प्रोवाइड कराने के लिए एसबीआई के साथ में भागीदारी की है, ताकि आसानी से उसको परचेज कर सकें, इजी इंस्टॉलमेंट्स हो सकें, कम उनकी ब्याज दरें हों। तो यहाँ पर 9.55% प्रति वर्ष जो है वो ब्याज दर यहाँ पर रखी गई है। 22 नंबर क्वेश्चन है, which payment bank has partner with Go Digital General Insurance Limited to provide small and medium businesses owners with shop insurance coverage. तो हमारा इसमें करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, फिनो पेमेंट बैंक। तो जितने भी छोटे व्यापारी हैं, मध्यम व्यापारी हैं, उनके लिए एक डिजिटल जनरल इंश्योरेंस जो है सुविधा वो प्रोवाइड करवाई गई है फिनो पेमेंट बैंक के द्वारा। तो गो डिजिटल के लिए एक कॉर्पोरेट प्रतिनिधि के रूप में जो है वो कार्य करता है। नेक्स्ट देखिए, रिटेल और ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर खरीदारी के लिए अपनी कार्डलेस ईएमआई सुविधा का विस्तार करने के लिए किस बैंक ने जस्ट मनी के साथ में क्या की है, साझेदारी की है? करेक्ट आंसर होगा आईसीआईसीआई बैंक। तो आईसीआईसीआई बैंक ने रिसेंटली ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर खरीदारी के लिए क्या की है, कार्डलेस ईएमआई सुविधा का विस्तार करने के लिए जस्ट मनी के साथ में साझेदारी की गई है। ठीक है, तो 10 लाख रुपए तक के लेन देन को ईएमआई में क्या कर सकते हैं, बदल बदल सकते हैं, जिसमें आपके registered mobile number, PAN card और ओटीपी जो है इसको डालकर ये सुविधा प्राप्त की जा सकती है। नेक्स्ट देखिए, किस कंपनी ने फ्लिपकार्ट में उसके छह यानी कि उसके सह संस्थापक बिन्नी बंसल से दो मिलियन अमेरिकी डॉलर के साथ में जो है साझेदारी की है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारे पास में, टेंसेंट जो है ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक चीनी प्रौद्योगिकी कंपनी है टेंसेंट ने फ्लिपकार्ट में अपने सह संस्थापक बिन्नी बंसल से अपनी यूरोपीय सहायक कंपनी के माध्यम से दो मिलियन अमेरिकी डॉलर की साझेदारी जो है वो खरीदी है। ठीक है, और ये केवल क्या है, भारत के अंदर ही है। तो सिंगापुर मुख्यालय वाली ई कॉमर्स फर्म फ्लिपकार्ट का परिचालन केवल कहां पर है, भारत के अंदर है। ठीक है, चलिए, केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने किस राज्य में सीमा शुल्क और जीएसटी के राष्ट्रीय संग्रहालय धरोहर जो है इसका उद्घाटन किया है? तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा गोवा के अंदर जो है वो धरोहर एक इसका ये जो है संग्रहालय है, म्यूजियम है, इसका उद्घाटन किया गया है, जिसका रिलेशन जो है वो जीएसटी से है, नेशनल कस्टम से है। तो निर्मला सीतारमन के द्वारा इसको उद्घाटन किया गया है। धरोहर के पणजी की प्रसिद्ध ब्लू बिल्डिंग में मंडोवी नदी के तट पर जो है ये स्थित है। धरोहर देश में अपनी तरह का एक म्यूजियम है जो नेक न केवल देश भर में भारतीय सीमा शुल्क द्वारा जब्त की गई कलाकृतियों को प्रदर्शित करता है, बल्कि आम जनता के ज्ञान के लिए बुनियादी सीमा शुल्क प्रक्रियाओं को भी क्या करता है, वो दर्शाता है। नेक्स्ट देखिए, Fitch rating has projected India GDP growth for 2022-23। तो यहां पर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, 7.8 परसेंट। इससे पहले हम लोगों ने वर्ल्ड बैंक का किया है, वर्ल्ड बैंक के द्वारा जो जीडीपी प्रोजेक्टाइल रेट है उसको 8 परसेंट से घटा घटाकर 7.5 परसेंट कर दिया है। तो यहाँ पर फिच के द्वारा 7.8 परसेंट जो है वो डिसाइड किया है, इसने भी घटा दिया है। तो ये सीधे साफ तौर पर संकेत जो है ये कह रहे हैं कि इंडियन इकोनॉमी जो है वो फ्यूचर के अंदर थोड़ा सा डाउन जा सकती है। सारस्वत सहकारी बैंक ने हाल ही में दो प्रबंध निदेशक नियुक्त किए हैं। इसका मुख्यालय जो है वो कहां पर स्थित है? तो सारस्वत सहकारी बैंक का मुख्यालय मुंबई के अंदर स्थित है। आरबीआई का मुख्यालय भी जो है वो मुंबई के अंदर स्थित है। तो अभिजीत वी प्रभु और आरती ए पाटिल इसके क्या किए गए हैं, एमडी अपॉइंट किए गए हैं और इनका अपॉइंटमेंट 1 अप्रैल 2022 से क्या होगा, प्रभावी हो जाएगा। इसका मुख्यालय मुंबई के अंदर स्थित है। नेक्स्ट देखिए, किस बैंक ने अपनी केसीसी डिजिटल नवीनीकरण योजना शुरू की है जिससे पात्र ग्राहक अपने केसीसी खातों की डिजिटल मोड के माध्यम से नवीनीकरण जो है यानी कि रिन्यू उनको कर सकते हैं। करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा इंडियन बैंक। तो इंडियन बैंक के द्वारा ये फैसिलिटी दी गई है। इंडियन बैंक ने अपने केसीसी, तो किसान क्रेडिट कार्ड इसको कहते हैं, इसका डिजिटलाइजेशन करने के लिए, रिन्यू करने के लिए इंडियन बैंक के द्वारा ये जो है इसको शुरू किया गया है। यह पहल वेब एडवांस वर्चुअल एक्सपीरियंस की दुनिया के तहत बैंक के डिजिटल परिवर्तन का क्या है, एक हिस्सा है। नेक्स्ट देखिए, भारत एफआईएच को कितने रुपए की प्रारंभिक सार्वजनिक पेशकश के लिए बाजार नियामक सेबी की मंजूरी मिली है? तो यहां पर भी आईपीओ की बात की जा रही है, इनिशियल पब्लिक ऑफर की। तो 29 नंबर क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा 5000 करोड़ रुपीस की जो है यहां पर सेबी के द्वारा मंजूरी मिल चुकी है। तो भारत एफआईएच जो है वो अपने आईपीओ जो है वो लॉन्च करने वाला है। तो भारत एफआईएच को 5000 करोड़ रुपए की प्रारंभिक यानी कि आईपीओ के लिए बाजार नियामक सेबी से जो है वो मंजूरी मिल चुकी है, ठीक है। और ये जो कंपनी है ये शाओमी और नोकिया के लिए डिवाइस भी बनाती है। नेक्स्ट देखिए, कौन सा भुगतान समाधान प्रदाता देश देश भर में किसी भी एटीएम से रुपए संचालित कार्ड का उपयोग करके नकदी निकासी शुरू करने वाला पहला आरबीआई लाइसेंस प्राप्त पीपीआई जो है वो बन चुका है। अभी हम लोग देखने वाले हैं what is PPI. Correct answer हमारा क्या हो जाएगा, ओमनी कार्ड जो है ये बन चुका है, ताकि इससे जितनी भी नकद निकासी जो है, विड्रॉ जो है वो आसानी से किया जा सके, ठीक है। तो भुगतान समाधान प्रदाता ओमनी कार्ड देश भर में किसी भी एटीएम से रुपए संचालित कार्ड का उपयोग करके नकद निकासी शुरू करने वाला पहला आरबीआई लाइसेंस प्राप्त जो है वो पीपीआई बन चुका है, ठीक है। आरबीआई द्वारा गैर बैंक लाइसेंस प्राप्त संस्थाओं को डिजिटल वॉलेट के नकद निकासी को सक्षम करने की अनुमति देने के बाद यह कदम जो है वो उठाया गया है। आप लोग मुझे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं। इसके साथ में ही लेक्चर की pdf आप लोगों को Deepak Indora official Telegram channel पर अवेलेबल करवा दी जाती है। StudyGlows आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन कंटेंट लेकर आता है। नॉलेज is power, ये हमारी टैगलाइन है। तो आप लोग Banking Awareness के जितने भी लेक्चर हैं वो सारे आप लोगों को कवर करने हैं और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद, thank you.